Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। Dhaakad Khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूँ अकरम रईस खान। क्या चोला बदलते ही इंसान भी बदल जाते हैं? ऐसा हुआ है कभी? या सिर्फ लोग चोला बदलते हैं, उनका मन नहीं बदल पाता है? ये मामला आप सबसे पहले अगर लागू करेंगे तो धर्म के ठेकेदारों पर लागू कर सकते हैं। वो मुल्ला पंडित तो बन जाते हैं, लेकिन उनका हृदय परिवर्तन नहीं हो पाता। वो क्रूर रहता है, मक्कार रहता है, छल कपट वाला रहता है, लालची रहता है। तमाम फिल्मों में भी आप देख सकते हैं, अपने सामाजिक जीवन में भी आप देख सकते हैं। इसके बाद अगर ये फार्मूला अगर आप लागू करना चाहते हैं तो नेताओं पर लागू कर सकते हैं। वो सफ़ेद कपड़े तो पहनते हैं लेकिन मन के काले होते हैं, देश को बेचते रहते हैं, लोगों की असमतें लूटते रहते हैं, उनको बर्बाद करते रहते हैं। और उससे आगे अगर ये फार्मूला आप लागू करना चाहते हैं तो आप चलेंगे पुलिस के पास। वो वर्दी तो पहन लेती है, उससे लगता है कि हाँ ये लोग इंसाफ के रखवाले हैं, कानून के रखवाले हैं, इंसाफ करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि हम ये भूल जाते हैं कि चोला बदलने के बाद जो व्यक्ति हमारे सामने अब खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है वो आया तो इसी समाज से है, किसी दूसरे ग्रह से तो आ नहीं गया है। मैं क्यों कह रहा हूँ ये बात आपके सामने और क्यों मैंने इतनी लंबी भूमिका बनाई, वो कुछ तस्वीरों के ज़रिए आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहले वो तस्वीरें देख लीजिए, फिर बताऊंगा कि ये तस्वीरें आ कहाँ से रही हैं।
हट, हट। तो छोड़ मुझे, छोड़ मुझे, छोड़।
देखा आपने, ये शख्स अपनी पत्नी को बाल घसीट घसीट कर लिटा लिटा के पीट रहा है। अगर घर में पले हुए दो कुत्ते उस महिला को बचाने आ रहे हैं तो उनको भी नहीं छोड़ रहा है। कोई छोटा मोटा आदमी नहीं है ये, मध्य प्रदेश पुलिस का अभियोजन विभाग का डीजी है ये। जी हाँ, मध्य प्रदेश पुलिस का डीजी है ये, जो अपनी पुलिस अपनी पत्नी को ऐसे बुरी तरीके से मार रहा है। सात मिनट सत्रह सेकंड का एक वीडियो है, चार मिनट सैंतालीस सेकंड का एक वीडियो है जो आज सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है और ये सीसीटीवी फुटेज में सब कुछ रिकॉर्ड हुआ है। तो अब पहला सवाल ये पैदा होता है कि इसका नाम क्या है, तो इस डीजी का नाम बताया जा रहा है पुरुषोत्तम शर्मा।
इस पूरे मामले को लेकर महिला आयोग सख्त हो गया है। शोभा ओझा वहाँ की महिला आयोग की अध्यक्ष हैं, उन्होंने जवाब तलब कर लिया। डीजीपी कह रहे हैं भैया हमारे पास कोई शिकायत आएगी तो हम इस पर ज़रूर कार्रवाई करेंगे। बेटा जो है उसने वीडियो उठाकर चीफ मिनिस्टर को, होम मिनिस्टर को, डीजीपी को, चीफ सेक्रेटरी को ट्वीट कर दिए हैं, सेंड कर दिए हैं। लेकिन जब दैनिक भास्कर समेत कई मीडिया संस्थानों ने इनसे बात करने की कोशिश की तो ना माँ ना बेटा बात कर रहे हैं। अब विवाद क्या है वो थोड़ा सा आपको बता देते हैं। बताया जा रहा है कि पत्नी एक दिन पीछा करते करते पुरुषोत्तम शर्मा के उस ठिकाने पर पहुंच गई जहां पे वो अपनी महिला साथी के साथ थे। बस महिला ने जाकर वहां हंगामा मचाया। उस वक्त तो वहां से वो महिला पता नहीं कैसे वापस आ गई या क्यों वापस आ गई ये पता अभी नहीं है। लेकिन कुछ देर बाद पति महोदय यानी कि डीजी पुरुषोत्तम शर्मा घर पहुंचे और उन्होंने महिला की जमकर धुनाई की, वो आपके सामने दिखाई दे रहा है और सीसीटीवी में पूरी वारदात कैद हो गई है। बेटे ने इस वीडियो को, जैसा मैंने बताया, तमाम लोगों को ट्वीट कर दिया। अब यहाँ को सवाल पैदा होते हैं, जब ये डीजी के पद पर बैठे हुए अपनी पत्नी के साथ ऐसा कर रहे हैं तो आप इंसाफ की उम्मीद कर सकते हैं कि ये लोग महिलाओं को कुछ इंसाफ देंगे? और दूसरा मेरा सवाल, क्या चोला बदलने से हम किसी भी आदमी को मान लेंगे कि हमारे सामने भगवा पहने बैठा है ये साधु ही होगा, या साधु के वेश में भेड़िया भी हो सकता है, या पुलिस वाला जो रक्षक बना घूम रहा है वो भक्षक भी हो सकता है? इस पर समाज कब बहस करेगा और कब इन लोगों को ये सिखाया जाएगा कि इस वर्दी को पहनने के बाद, इस चोले को बदलने के बाद आपकी क्या जिम्मेदारी हो जाती है। अब मीडिया इस खबर को चटकारे लगा लगा के दिखा रहा है, बता रहा है और पुरुषोत्तम शर्मा से जवाब इस मामले में तलब कर रहा है, लेकिन उनका कोई जवाब नहीं आ रहा है। सरकार भी इस पूरे मामले में खामोश बनी हुई है और जो पुलिस वाले हैं वो भी इस पर मुंह बंद किए हुए हैं, क्योंकि पुलिस वाले, जैसे हमारे एक वरिष्ठ पत्रकार हैं रवि अरोड़ा जी, उन्होंने बताया कि पुलिस वाले ना फिल्मी दुनिया की तरह जीते हैं, रिबन का चश्मा लगाएंगे, उनकी गर्लफ्रेंड होगी, सब कुछ होगा, ये सब कुछ उनका चलता है। अगर पैसा इतना कमा लेते हैं उसको खपाए तो कहाँ खपाएं। बने रहेगा Dhaakad Khabar के साथ। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।